jaishreeram दोस्तों, मैं Ram mandir से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और रोचक तथ्य बताने जा रहा हूँ। तो आप अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Ram mandir से कुछ दूरी पर एक टाइम बम दबाया गया है, जिससे कई सालों बाद भी हम ये पता कर सकते हैं कि मंदिर कब बना था, यानी उसके बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगला फैक्ट देखें दोस्तों, तो मंदिर को जिन ईंटों से बनाया गया है उन पर श्री राम नाम अंकित किया गया है। इस ईंटों में से कुछ ईंटें तो ऐसी हैं जो कई साल से उपयोग में नहीं ली गई हैं और शिलालेखों से बनी हुई हैं। अगला फैक्ट देखें दोस्तों, तो मंदिर का जो निर्माण है वो प्राचीन पद्धति से किया गया है, यानी नागर शैली से इसका निर्माण किया गया है और इसमें कहीं पर भी स्टील, लोहा यानी इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसके जो अगला फैक्ट है, इसके जो आर्किटेक्ट हैं सोमपुरा, ये मंदिर का डिजाइन बनाया है और सोमपुरा जो परिवार है वो हजारों सालों से मंदिर और अनेक भवनों के निर्माण में कुशलता प्राप्त की है। अगला फैक्ट देखें दोस्तों, जो कर्नाटक की पहाड़ी है अंजनी नामक पहाड़ी, जहाँ पर भगवान हनुमान का जन्म स्थान बताया गया है, वहां से पत्थर लाकर इसमें निर्माण में सहयोग किया गया है। अगला फैक्ट देखें दोस्तों, सौ से अधिक स्थानों से मिट्टी एकत्र की गई है और इस मंदिर में लगाई गई है। अगला फैक्ट देखें, देश की अलग-अलग नदियों का पानी भी इसमें इस्तेमाल किया गया है तथा कुछ पवित्र कुंडों का पानी भी इस मंदिर में इस्तेमाल किया गया है। अगला फैक्ट देखें, ये संपूर्ण भारत में सोने चांदी की ईंटें मंदिर निर्माण के रूप में सहयोग से आई हुई हैं। अनेक स्टेटों से यानी यानी अनेक राज्यों से भी सोने व चांदी की ईंटें इस मंदिर के निर्माण में सहयोग के लिए आई हुई हैं। अगला फैक्ट देखें, पूरे मंदिर को वास्तुशास्त्र को ध्यानपूर्वक देखकर ही बनाया गया है, यानी मंदिर है वो वास्तुशास्त्र के हिसाब से ही बनाया गया है। अगला फैक्ट देखें दोस्तों, इसमें राम श्री राम के अलावा भी अनेक देवी देवताओं की मूर्तियां मंदिर में स्थापित की गई हैं। अगला देखें, एक बार में Ram mandir में पच्चीस हजार तक के श्रद्धालु रामलला के दर्शन कर सकेंगे। अगला फैक्ट देखें दोस्तों, Ram mandir पूरी तरह से पत्थरों से बनाया गया है, लोहा, तांबा, स्टील का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं किया गया है। आर्किटेक्ट सोमपुरा ने बताया है कि यह मंदिर एक हजार साल तक इसका कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। अगला फैक्ट देखें तो लोहे के अलावा यहाँ पर सीमेंट, लकड़ी, तांबा इनका प्रयोग किया गया है और लो, उस लोहे के अलावा यहाँ पर कुछ भी यानी स्टील का प्रयोग भी नहीं किया गया है। अगला फैक्ट देखें दोस्तों, तो आर्किटेक्ट है सोमपुरा, उन्होंने बताया कि भूकंप के हिसाब से उत्तर प्रदेश है वो संवेदन जो संवेदनशील शहर होते हैं उसमें चार नंबर जोन में आता है। तो यह जो मंदिर है वो आठ से लेकर दस, आठ से दस रिएक्टर पैमाने को भी कुछ नहीं बिगड़ेगा इस मंदिर का। अगला देखें दोस्तों, इस मंदिर के चारों तरफ हर कोने पर अनेक छोटे-छोटे श्री राम के मंदिर बनाए जाएंगे। और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। jaishreeram दोस्तों।